प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आज के इस लेक्चर में। आज हम एक बहुत महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट आर्टिकल आपके लिए करने जा रहे हैं, रोटेशनल मोशन का ही, जो कि मैकेनिक्स का हिस्सा है। आज हम डिराइव करेंगे moment of inertia of the spherical shell. चलिए देखते हैं कैसे, तरीका फिर वही, moment of inertia of spherical shell about its diameter. प्यारे बच्चों, तरीका फिर वही है, तीन चार स्टेप्स में हमें जो लेंदी आर्टिकल्स होते हैं उनको करना होता है। सबसे पहले वो ऑब्जेक्ट कंसीडर कीजिए, फिर वो एक्सिस ऑफ रोटेशन जो वो कीजिए, फिर देखिए कि वो किन ऑब्जेक्ट से बना है जिसका Moment of Inertia आपको पता है, और फिर आप उसका Moment of Inertia निकाल लीजिए और फिर आप उसको ऐड या फिर इंटीग्रेट कर दीजिए, आपके पास जो रिक्वायर्ड रिजल्ट है वो आ जाएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। कम ये देखिए, रेडियस is are. तो can you tell me what is the surface area of the spherical shell? Surface area of spherical shell कितना होता है बेटे? Four by pi r square. ये पूरी सेल का एरिया, और इसका मास कितना है? एम। तो फिर mass per unit area of spherical shell कितना होगा वो हम निकाल लेते हैं, जिसकी हमें बाद में जरूरत पड़ेगी। यानी mass per unit area of spherical shell ये होगा हमारे पास m by four pi r square. इसकी हमें बाद में जरूरत पड़ेगी। ये तो हमें पता है कि हमें अबाउट डायमीटर निकालना है। अब जरा सोचिए किन चीजों से बना है, किन ऑब्जेक्ट्स का बना है जिसका Moment of Inertia हमें पता है, जो हमने पिछले लेक्चर्स में डिराइव किया है। Moment of inertia of ring, moment of inertia of disc, है, सिलेंडर एक्सेट्रा। तो अगर हम देखें इसको कि ऐसे अगर हम इनको काटें तो हमें क्या मिलेंगी? रिंग्स मिलेंगी, अलग अलग रेडियस की, सबसे छोटी रिंग मिलेगी, फिर बड़ी, और इस तरह से रिंग मिलेंगी। यानी कि इस तरह से हमें यहाँ ये रिंग्स मिलने वाली हैं।
ऐसी ही एक रिंग हमने ये कंसीडर कर ली जिसका रेडियस y है और जिसकी विड्थ जो है वो ए बी है, और इस एंगल को हम d theta ले लेते हैं, और ये जो एंगल आप देख रहे हैं ये थीटा है, और ये जो दे, ये दूरी जो है यहाँ से इसकी, इसको x मान लेते हैं हम। आप क्या कहेंगे? This spherical shell is supposed to be made up of a number of rings. Consider one such ring of radius y, y radius है इसका, and width AB. तो बताइए प्यारे बच्चों, at distance x from the center of the spherical shell, ये हमने अब मुझे एक बात बताइए कि इस रिंग का एरिया कितना है, यानी area of ring, area of ring जो हमने कंसीडर की है उस रिंग का एरिया कितना होगा। ये देखिए इसका जो सर्कमफ्रेंस है वो आप देख रहे हैं टू पाई वाई, और इसकी विड्थ है वो ए बी है। जब हमें एरिया ऑफ रिंग पता चल गया और मास पर यूनिट एरिया इस पूरी spherical shell का ये है, तो जो mass per unit area spherical shell का है वही मास पर यूनिट एरिया इस रिंग का भी होगा, because this ring is the part of this spherical shell. तो फिर बताइए मास ऑफ, मास ऑफ रिंग कितना होगा? मास पर यूनिट एरिया यानी m divided by four pi r square, और एरिया ऑफ रिंग से मल्टीप्लाई कर देंगे, और ये हमारे पास कितना है two pi y into A B. जो कटता है उसको काट दीजिए, देखिए पाई से पाई कैंसिल हो गया, ये टू, तो ये हमारे पास आ गया है m by two r square y into A B. ये देखिए बेटे, ये मास ऑफ रिंग आ गया है बेटे। अच्छा, पिछले लेक्चर में आपने रिंग का Moment of Inertia ड्राइव किया था, तो उसमें हमने देखा कि जैसे ये एक्सिस है जो इसके सेंटर से पास हो रहा है इस रिंग के, पहले मैं इसी रिंग की बात करता हूं, और इसके प्लेन के परपेंडिकुलर है, तो इस एक्सिस के प्रति moment of inertia of this ring क्या, क्योंकि इस रिंग का हमें मास भी पता है और इसका रेडियस भी पता है, और हम जानते हैं, ए, रिंग का Moment of Inertia क्या होता है, मास इंटू रेडियस का स्क्वायर अबाउट दिस एक्सिस। यानी कि यही बात मैं यहां कहने जा रहा हूं कि moment of inertia of ring, ring की ही मैं बात कर रहा हूं, अबाउट एन एक्सिस, ये एक्सिस कैसा है, passing through its centre, passing through its centre and perpendicular to its plane. तो प्यारे बच्चों ये Moment of Inertia आपको आता है, कितना है ये, इसके प्रति हम निकाल लेते हैं एंड it will be, ये देखिए ये क्या होता है, मास इंटू रेडियस का स्क्वायर। तो ये मास आपके सामने है, ये m by two R square y into A B into Y square, क्योंकि इसका जो रेडियस है वो y है, तो हमने ये निकाल लिया है। इसको इक्वेशन दे देते हैं वन। अब प्यारे बच्चों आप देखिए, इसको हम डी आई कह देते हैं बाद में, क्योंकि पूरे spherical shell का तब वो आई हो जाएगा। तो अब आप मुझे एक बात बताइए कि यहाँ कुछ वेरिएबल्स आ गए हैं, यहाँ y भी वेरिएबल है, ए बी भी वेरिएबल है, यहाँ x भी वेरिएबल है, थीटा भी वेरिएबल है। तो ऐसे केसेस में हमें इन वेरिएबल्स को पहले कन्वर्ट करना पड़ेगा किसी एक वेरिएबल में, ताकि उसके विद रिस्पेक्ट हम फिर उसको इंटीग्रेट कर सकें। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं इस इक्वेशन के लिए, चलिए देखते हैं यहाँ पर कि ये बताइए कि आर्क क्या होती है। हम इस तरह से इसको लिखेंगे, we know arc is equal to angle Guna radius, यही होता है ना, ये होता है। तो आर्क तो हमारी ए बी है और एंगल डी थीटा, यहां से देखिए अगर मैं यहां करूं तो ये आर्क ए बी है, एंगल थीटा और रेडियस इसका आर है जो इंटू are, ये हो गया। ए बी की वैल्यू तो हमने निकाल दी है, एक वाई भी है, इसको भी देख लेते हैं। ये देखो वाई क्या है यहां पर। अच्छा एक और पॉइंट आप यहां से देख सकते हैं कि साइन थीटा किसके बराबर है, what is sine theta here. यहां से अगर इस ट्राइंगल से हम साइन थीटा की वैल्यू निकालें तो ये y है और ये x है, तो साइन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर तो ये है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, यानी कि क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर यहां x है, x by are, तो यहां से x की वैल्यू आ जाएगी, ये देखिए r sine theta. और इसी ट्राइंगल में अगर हम कोस थीटा की वैल्यू निकालें तो कितना हो जाएगा, कोस थीटा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो ये हो जाएगा y by are, यानी कि y is equal to r cos theta. ये जरा ध्यान दीजिए, ये चीज हमारे पास आ गई। ये देखिए ये y की वैल्यू हमें पता है, इसको अगर मैं दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट कर दूं तो इधर क्या हो जाएगा dx, और ये तो कांस्टेंट है r तो, और ये क्या साइन थीटा का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, ये देखिए cos theta into d theta, लेकिन r cos theta किसके बराबर है, ये तो y के बराबर है, इसलिए इसके स्थान पर हम क्या लिख सकते हैं, y into d theta d x, ये हो गया। जरा नोट करते जाइए साथ साथ, ये हो गया है। यहां से हम d theta की वैल्यू निकाल सकते हैं। d theta क्या हो जाएगा, dx upon y, ये।
और प्यारे बच्चों एक चीज यहां आप और कैलकुलेट कर सकते हैं, ये देखिए एक राइट एंगल ट्राइंगल बन रही है यहां पर, तो आप क्या करेंगे कि ये आर का स्क्वायर किसके बराबर है, एक्स का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, यानी r square is equal to x square plus y square. तो यहां से हम वाई स्क्वायर की वैल्यू निकाल सकते हैं। वाई स्क्वायर क्या होगा, ये हो जाएगा r square minus x square. तो फिर यहां से वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, y is equal to root r square minus x square, ये हो गया इज इक्वल टू, मैं यही यही चीज लिख रहा हूं यहां पे, m by two r square ये लिख दिया है, y यहां पहले से ही है, ए बी के स्थान पर हम लिख रहे हैं r into d theta, r into d theta ये भी हमने लिख दिया है ए बी के स्थान पर भी, और वाई स्क्वायर ये भी है, वो भी हमने एज सच लिख दिया है। डी थीटा की वैल्यू भी हम जानते हैं, इसके स्थान पर हम क्या लिख सकते हैं, d x by d y, क्योंकि ये अभी हमने कैलकुलेट किया था तो वो वैल्यू भी यहां रख देते हैं। कारण क्या है, हम वेरिएबल्स को बदलना चाह रहे हैं ताकि हम आसानी से इसको इंटीग्रेट कर सकें। तो चलिए put this value of d theta here, d theta की वैल्यू भी यहां रख दीजिए, हम लिखेंगे m by two r square into y r, और डी थीटा के स्थान पर हम लिख रहे हैं d x by y into y square. ये देखिए बेटे, इसको थोड़ा सा आप सोल्व कर लीजिए, y से y कैंसिल हो गया है, एक r से ये r भी कैंसिल हो गया है, तो अब हम क्या लिखेंगे यहां पर, ये देखिए d I is equal to m by two r into y square into d x. यहां अब कितने वेरिएबल रह गए, एक y रह गया, एक x रह गया। तो चलिए वाई स्क्वायर के स्थान पर भी हम ये लिख सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं y square is equal to r square minus x square. तो ये इक्वेशन क्या हो जाएगी अब हमारे पास, m by two are और वाई स्क्वायर के स्थान पर लिखेंगे r square minus x square. ये देखिए r square minus x square into d x. अब मुझे आप ध्यान से देखिए इस इक्वेशन को, इसमें कितने वेरिएबल्स रह गए हैं, सिर्फ x रह गया है, बिल्कुल सही है। तो अब हम इसे इंटीग्रेट कर सकते हैं। ये देखिए इस रिंग को जो हमने सपोज की थी वो इसके सेंटर से कितनी डिस्टेंस पर है, x distance पर है। यहां पर अगर ये रिंग, आप जरा ध्यान से देखिएगा कि अगर ये रिंग यहां होती, ये जो रिंग यहां है उसके लिए x की वैल्यू कितनी होती, माइनस are, क्योंकि इधर x की वैल्यू प्लस में है और इधर x की वैल्यू माइनस में है। और यहां पर देखिए यहां x की वैल्यू कितनी होगी, प्लस are, और यहां पर x की वैल्यू आप देख रहे हैं, x की वैल्यू जीरो होगी। तो प्यारे बच्चों ये देखिए, अगर हम इस पूरी spherical shell का Moment of Inertia डिटरमाइन करना चाहते हैं तो हमें इस इक्वेशन को इंटीग्रेट करना होगा x की वैल्यू माइनस are से x की वैल्यू प्लस are, ताकि वो तमाम रिंग्स जो यहां तक हैं वो सब कवर हो जाएं और उन सभी रिंग्स का अगर Moment of Inertia जुड़ जाएगा तो फिर हमें इस spherical shell का Moment of Inertia आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं हम क्या लिखेंगे। To find out the Moment of Inertia of the spherical shell, we integrate this equation from x is equal to minus r to x is equal to plus r। ये सब लिखना है आपको। के लिए इंटीग्रेट होगा आर स्क्वेयर, इन यहाँ पर भी minus r to plus r into d x minus, ये कॉमन है दोनों के साथ है, minus r to plus r और x square into d x. इसको थोड़ा सा फर्दर सोल्व कर दीजिए। देखिए हम क्या मिलेगा हमें, m by two r, r square हमने बाहर लिया है और यहां पर बच गया है x, लिमिट्स वही हैं। ये देखिए इसकी लिमिट्स आप क्या लिखेंगे, वही जो आप देख रहे हैं, minus r to plus r minus, यहां पर फिर देखिए वही x की पावर थ्री बाई थ्री हो गया है और लिमिट्स वही हैं, minus r to plus r. थोड़ा सा आप इसको फर्दर सोल्व कर लीजिए। ये देखिए क्या मिलेगा हमें, m बाई टू are और यहाँ पर आर स्क्वेयर है, लिमिट्स रखेंगे पहले आर, फिर माइनस साइन के साथ माइनस are लिखेंगे तो प्लस are हो जाएगा, माइनस वन बाई थ्री हमने बाहर ले लिया है, पहले हम आर क्यूब फिर माइनस के साथ लोअर लिमिट रखेंगे तो वो आर क्यूब हो जाएगा। ये देखिए अब आप इसको थोड़ा सा और सोल्व कर लीजिए। ये देखिए then it comes out to be I is equal to m by two r यहां है ही, स्टेप बाय स्टेप लिखते चलिए, आपका आर्टिकल अच्छी तरीके से तैयार हो जाना है। ये देखिए टू are हो गया है, ब्रैकेट फिर लगा दिया हमने, कुछ भी नहीं कर रहे हैं, स्टेप अपने आप आ रहे हैं। ये आर स्क्वेयर है और ये टू are हो गया है, आर आर टू आर हो गया है, माइनस माइनस ये देखिए वन बाई थ्री और ये टू आर क्यूब हो गया है यहाँ पे, टू आर क्यूब, ये देखिए r cube r cube two r cube. इसको थोड़ा सा अगर हम और सोल्व कर लें तो देखिए हमारे पास क्या मिलेगा, एम बाई टू आर, कोई भी स्टेप आपने ये देखिए टू आर क्यूब हो गया है यहाँ पर, Minus two by three R cube हो गया है। टू आर क्यूब कॉमन ले लिया है और यहाँ पर बच गया है one minus one by three. ये देखिए टू क्योंकि हमने यहाँ कॉमन लिया है तो टू से टू ये कैंसिल हो गया है, एक आर से भी आर कैंसिल हो गया है, यानी कि M by M R square हो गया है यहाँ पर। और क्योंकि और ये देखिए टू बाई थ्री बच गया है यहाँ है थ्री माइनस वन टू, और हमारे पास जो रिजल्ट हमें चाहिए था कि Moment of Inertia वो कितना आ गया है वो देख सकते हैं आप, ये कितना आ गया है two by three M R square. This equation gives the moment of inertia of spherical shell about its diameter. ये देखिए तो प्यारे बच्चों, इस तरीके से अगर क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे find the moment of inertia of spherical shell about its diameter, तो ये तमाम जो स्टेप्स हैं बहुत इजी हैं। इन स्टेप्स को करते हुए अगर आप आगे बढ़ेंगे तो ये रिजल्ट आ जाएगा। This is the final result of the moment of inertia of spherical shell. अब ये देखिए कि अगर हम एग्जाम में पूछा जाता है कि find the moment of inertia of spherical shell about its tangent, तब हम कैसे करेंगे? तो उसमें आप इसी तरीके से इसको लिखेंगे। ये देखिए, ये हमारे पास spherical shell है, ये इसका डायमीटर है ए बी, और ये है वो टेंजेंट जिसके अबाउट हमें Moment of Inertia निकालनी है सी डी, और ये दूरी आप जानते हैं ये आर है। C D is the tangent to this spherical shell, A B is its diameter which passing through its centre. प्यारे बच्चों, आप देख रहे हैं कि हमारा ये जो रिक्वायर्ड एक्सिस है जो कि टेंजेंट है इस spherical shell की, वो इस डायमीटर के पैरेलल में है। तो हम यहाँ पर theorem of parallel axis use कर सकते हैं, यानी using theorem of parallel axis we write, हम क्या लिखेंगे, I C D is equal to I A B plus M H square. अब यहां से देखिए आई ए बी क्या है, this is the diameter of the spherical shell M, और ये एच क्या है, इन दोनों के पैरेलल दूरी कितनी है आर, तो एम आर स्क्वायर हो गया है। बट we already know, अभी थोड़ी देर पहले हमने ड्राइव किया कि moment of inertia of this spherical shell about diameter जो है वो ये है two by three M R square plus M R square I C D, ये हो गया है। यहाँ से आप देख सकते हैं, इसको थोड़ा सोल्व कर लीजिए तो ये कितना आ जाएगा, five by three M R square I C D. This equation gives the moment of inertia of spherical shell about the tangent. तो प्यारे बच्चों, इस तरीके से आप अपने क्वेश्चंस को कर सकते हैं। और ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल था, बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाता है और आपने इसको बहुत अच्छी तरीके से समझा होगा। अगर आपको समझ में आया है तो दूसरे बच्चों को समझने के लिए आप अपने जो साथी हैं उनको इसको शेयर कीजिए, लाइक कर दीजिए, जो भी कमेंट्स अच्छे बुरे हैं वो ज़रूर डालें ताकि आपके लिए इन लेक्चर्स को और ज़्यादा प्रभावशाली बनाया जा सके। और प्यारे बच्चों, इसे सब्सक्राइब करते हुए आने वाले लेक्चर के लिए जिसमें हम, अ, बहुत ही कोई इंपॉर्टेंट आर्टिकल करेंगे, वो भी Moment of Inertia से संबंधित है, वो बहुत महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, वो है moment of inertia of solid sphere. अगर आपको उसको देखना है, सुनना है, समझना है तो फिर आप बेल आइकन भी दबा दें ताकि टाइम पर आपको उस वीडियो का पता चल सके। पूरा वीडियो जिन भी बच्चों ने देखा है उनका बहुत बहुत धन्यवाद है और हमारे लिए बेस्ट विशेष हैं कि वो अपने एग्जाम्स में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लें और इस आर्टिकल को जो भी हम आपको बताते हैं उनको बहुत अच्छी तरीके से अपने एग्जाम्स में लिख के आएँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एक नए आर्टिकल के साथ, moment of inertia of solid sphere.